प्रभासर कुरोती सनन स्टारल फिल्म आदिपूरुष इस शुकरवार को सीनिमा घरों में रिलीस होने जारी है इस मोस्ट अवेटिर फिल्म को लेकर फैन्स उपर एक्साइटेड है कब सिनेमा घरों में रीज होगी फिल्म कितना कर सकती है बिजनेस दिखते बॉलीबूर्ट रिपोर्ट अंदर की बात में आदिपुरुष की एडवांस बुकिंग रविवार से ही शुरू हो चुकी है तीन दीनों में सिर्फ पीवियार से एकलाग टिकेटू की बिक्री हुई है इसका 25 दसमलों हिस्सा साउथ की राज्यों से है ट्रेड एक्सपुर्ट का कहना है कि फिल्म पहले दिन सभी भाशाओ को मिलाकर पचास करूर रुपे का बिजनस कर सकती है हिंदी वर्जन में फिल्म 15 से 18 करूर का कलेक्शन कर सकती है फिल्म समिक्षकों का मानना है कि रामायन पर बेस्ट होने की वज़ों से फिल्म को दर्शकों का काफे अच्छा रिस्पॉंस मिलेगा रामायनी का ऐसी स्टोरी है जिसे दर्शक कभी भी देखना पसंद करेंगे आदेपुरुष में रामायन को नए तरीके से पेश करने की कोशिश की गई है रिपोर्ट के मुताबिक दिल्ली और मुंबई में फिल्म की टिकेट 2000 रुपे तक बिक रहे है इसके अलावा नोईडा में 1650 रुपे तक टिकेटों का रेट रहा है बैंगलूरू और कोलकत्ता में भी लगभग इतने की ही टिकेट बिक रहे है चिन्ने और हैदरबाद में इन जगव की अपिक्षा रेट कम रखे गए है फिल्म प्रोडूसर और ट्रेड अनालिस्ट गिरिश जोहर ने कहा इसमें कोई शक नहीं है कि प्रभास की फैन फॉलोइंग काफी ज्यादा है वर्श 2022 में रिलीज हुई उनकी फिल्म राधिश्यम डिजास्टर साबित हुई थी